गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम लोग पाठ एक, वंदन तुम स्वीकार करो माँ पढ़ेंगे, जिसके कवि हैं सुरेश पंत जी। कविता की इन पंक्तियों के पहले की पंक्तियाँ मैंने पिछले वीडियो में पढ़ाया था, आज मैं यहाँ से पढ़ाऊँगी। कवि कहते हैं कि तुच्छ स्वार्थ से ऊपर उठकर नित नव मंगल कार्य करें। तुच्छ स्वार्थ मतलब तुच्छ मतलब क्या होता है? छोटा। छोटा यानी या फिर अपने अपने स्वार्थ से ऊपर उठकर यानी अपने स्वार्थ के लिए नहीं, सभी के हित के लिए हम नित नव मंगल कार्य करें, हमेशा कार्य करें, सभी के भलाई का कार्य करें। मिलजुल कर हम रहें प्रेम से, भेदभाव सब दूर करें। हे भारत माता, आप हमें यह आशीर्वाद दीजिए कि हम लोग आपस में मिलजुल कर प्रेम से रहें, बिना भेदभाव के। क्योंकि हमारे देश में ऐसा होता रहता है कि आपस में जाति पाति धर्म को लेकर कभी-कभी कुछ कुछ कुरीतियाँ फैली हुई हैं, उससे हम ऊपर उठकर यानी उसमें अपना बिना स्वार्थ के हम सबके हित के लिए बिना किसी भेदभाव के कार्य करें, उसके लिए आप हमें आशीर्वाद दीजिए। तन मन धन सब तुमको अर्पण। हे भारत माता, हमारा तन मन और धन सब कुछ आप पर अर्पण है और इस अर्पण को आप स्वीकार कीजिए। जय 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 भारत जननी, वंदन तुम स्वीकार करो माँ। हे भारत माता, आप हमारी वंदना को स्वीकार कीजिए। अर्थात इन पंक्तियों का सारांश यह निकला कि हम, हे भारत माता, हमें आप ऐसा आशीर्वाद दीजिए कि हम अपने स्वार्थ के लिए नहीं, हम सबकी भलाई के लिए हमेशा कार्य करें। हम ऐसा कार्य करें जिस, जिससे हमारे परिवार का, हमारे जिस हम राज्य में रहते हैं उसका और हमारे देश का नाम उज्जवल हो, पूरे दुनिया में हमारे देश को जाना जा सके। हम ऐसा कार्य करें और हम आपस में मिलजुल कर रहें। क्योंकि आप लोग बचपन में एक कहानी पढ़े होंगे जिसमें एक बूढ़ा अपने पांच बच्चों को एक एक लकड़ी देता है और उसको बोलता है कि इसको तोड़ो। तो एक एक लकड़ी जब सबके हाथ में दिया तो सब बहुत आसानी से उसको तोड़ देते हैं, लेकिन फिर वह सबसे एक एक लकड़ी मांगता है और उसको एक बंडल बना देता है, बांध देता है और बांधने के बाद में उस लकड़ी को एक एक करके सबको देता है और पांचों में से कोई भी उसको तोड़ नहीं पाते हैं। तब वह बुढ़ा उनको समझाता है, बूढ़ा आदमी, कि जब हम अकेले रहेंगे तो हमें कोई भी तोड़ सकता है, लेकिन जब हम एकजुट होकर रहेंगे तो हमें कोई भी हिला भी नहीं सकता। इसीलिए हमें आपस में प्रेम के साथ मिलजुल कर रहना चाहिए। तो जब हम भी हम लोग भारतवासी भी आपस में मिलजुल कर रहेंगे तो कोई दूसरा देश हम पर आक्रमण नहीं कर सकता। उसको हमेशा यह सोचना पड़ेगा कि वहाँ बहुत एकजुटता है, लोग आपस में बहुत मिलजुल कर रहते हैं, सभी आपस में एक दूसरे को भाई भाई समझते हैं। जब ऐसा समझेंगे तो हम दूसरे देश से लड़ने में क्या हो जाएँगे, सक्षम हो जाएँगे, क्योंकि हम एक रूप दिखाई देंगे। लेकिन हम अगर अलग अलग बिखर गए, किसी भी जाति पाति धर्म के आधार पर अगर हम बिखर गए चारों तरफ से, तो हमको तोड़ना बहुत आसान हो जाएगा। इसलिए हम आपस में मिलजुल कर रहें। तो कैसे रहेंगे, ये सब आशीर्वाद कवि भारतवासियों के माध्यम से भारत माता से वंदना करते हैं कि हम आपस में मिलजुल कर रहें, आप हमारी वंदना को स्वीकार कीजिए।